हेलो दोस्तो मैं रिश्यू टैग दिना दिन से और आज हम बात करेंगे एंड्रोइट के लिए 5 पैस्ट फ्री पीडियाफ रीडर के बारे में तो चलिए शुरू करते हैं मून प्लस रीडर बहुत पावरफुल पीडियाफ रीडर है जो सपोर्ट करता है EPUB, MOBI, CH, CBR, CBZ, Text, HTML, RAR और Zip File Formats को कि आता है 10 से ज़्यादा थीम्स और 24 कस्टमाइज ओपरेशन और 5 आटर स्क्रोल मोड के साथ मून प्लस रीडर जाना जाता है अपने समझदार पैराग्राफिक और ट्रिमिंग के लिए एक गैर ज़रूरी खाली स्पेसिस को डिलीट करता है हाइलेट, अनोटेशन और डिशनरी इसके कुछ और फीचर्स हैं फॉक्सित, यूज emulate असान PDF reader है जो आपको अलाव करता है आपके PDF फाइल्स को open करने में annotate add करने में और आपकी PDF फाइल्स को protect करने में यह free PDF रीडर आपकी मदद करता है व्यू, organized और PDF को edit करने में असान रीडिंग के लिए PDF फाइल को reflow करने में PDF files को rename, move, copy और delete करने में, annotate, stamp और PDF documents पर sign करने में Adobe Reader में PDF Reader के साथ साथ सभी stand-up features available हैं आप बहुत ही असानी से इसकी help से किसी भी email या web से किसी भी PDF files को open कर सकते हैं जिसमें share support हो आप अपने camera से कोई भी pick लेकर इसे PDF file की तरह save कर सकते हैं Adobe Reader आपके open PDF की एक history create करता है इसे file read करने में बहुत ही असानी होती है Zodo Reader काफी अच्छा PDF reader होने के साथ साथ एक editor भी है इस PDF reader की help से आप अपनी PDF edit कर सकते हैं highlight, text को underline और PDF को annotate कर सकते हैं PDF के अलावा आप Zodo Reader से docs और PP text files को open कर सकते हैं और PDF के तरह save भी कर सकते हैं Zodo Reader की help से आप edited PDF file को drop box, google drive और one drive से auto sync कर सकते हैं Libri एक free android PDF reader है जिसमें DGVU, EPVU, EPUB, EPUB3, MOBI, FB2 इत्यारी file support करते हैं किसी भी PDF files को open करने के लिए आपके पास तीन option होते हैं Easy mode, Advanced mode और Musician mode Easy mode एक plain PDF reader है Advanced mode में आपको edit, auto scroll, lock page, movement from left to right के options मिलेंगे Automatic scrolling इसका सबसे useful option है Passionate readers के लिए ये Android app बहुत ही suitable है जिनमें कुछ amazing features हैं जैसे search text, jump और zoom अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो like और share करना ना भूले और ऐसे ही वीडियो के लिए हमें subscribe करें धन्यवाद झाल